हलो फ्रेंड मैं उपुस्पा पुस्पा की पाक साला में आपका फिर से स्वागत है आज मैं डोरा केक की रेसिपी लेके आई हूँ बच्चों को डोरा केक है उबेद पसंद होता और इसको बनाना बिल्कुल भी मुस्किल नहीं आप घर में बिल्कुल पांच मिनट में ये ड पसंद है कि ये लाइक और सेर करें चैनल पन लेए तो सबस्क्राइब करके घंटी वाला बटन जरूर दबाए चलो इसको बनाना एं स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम क्रीम बना लेते हैं तो मैं इसमोंच्टिक कड़ाई ले रही हूँ और एक कप से नापकिया एक कप मै मैंने स्वाद अनुसार लए गैंस पर आपको कड़ाई पहले नहीं चढ़ानी पहले तीनों चीजों को अच्छे से mix कर लें milk powder आप कोई भी brand का ले सकते हैं जो भी आपके पास available है वो milk powder यूज कर ले और milk powder के market में आसानी से 10-10 रुपए के pouch भी में उती हैं अगर milk powder नहीं तो आप क्या कर सकते हैं वो भी मैं आगे बताऊंगी तो मैंने कुछ तागे caseर के डाल दी है पूरी तरह से optional है सारी चीजों को और एक बार ऐसे लगएगा कि जैसे घूट्रियां बन रहीं लेकिन यह से बीलकुल भी नहीं जैसे जैसी किहीं गाड़ी होगी एक बार गूट्रियां जैसे बन रही आशी लगगा लेकिन आपको गाड़ी क्रीम तयार कर लेंए अगर आपके पास milk powder नहीं तो आप यह क्र में इसके अंदर भरके डालूंगी मिल्क पाउडर इससे जो डोरा केक है उसमें टेश्ट लाय जवाब आएगा और थोड़ी सी मैंने चोथाई कप के करीब चीनी डाल दिये मिटा आप अपने नुसार डाल सकते हैं थोड़ा सा मैंने इलाची पाउडर डाल दिये और दो से पीन चुटकी इसके अंदर नमक डाल दिया है अब मैं मतनी से मिक्स करूंगी और नॉर्मल पाने से आपको बेटर बना के तयार कर लेना है अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप स्किप कर सकते कोई जरूरी नहीं है टेश्ट अच्छा आता इसलिए मैंने मिल पाउडर डाला है और आप मेदे की जगे गयों के आटे का भी इस्तमाल कर सकते हैं यह गयों के आटे से भी बना सकते हैं तो मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालते जारी और अच्छे से आपको मिक्स करना है बिल्कुल भी इसके अंदर गुष्ण नहीं रहनी चाहिए और हमें अच्छा सा एक बेटर बना के तयार कर लेना है इसको बनाने के लिए बिल्कुल भी ज़्यादा टाइम की जरूत नहीं है और यह मिन्टों में बना के तयार कर सकते हैं बच्चों को यह बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं आपकी फिन में बना के दे सकते हैं बच् बीस मिनट के करीब ढ़कन लगा के रख दिया था देखें बेटर है कुछ इस तरह का होना चाहिए आप देख ले आप इस तरह से मथनी से गिराएंगे तो एक रिबीन की तरह बनेगा आप चाहे चमच से गिरा है चाहे मथनी से बिल्कुल परफेक्ट पेटर है इसके अंदर मैंने जो खाने वाला इस्टील का चमच होता है उससे तीन से चार चमच मैंने रिफाइन डाल दिया है जो हम तड़के में यूज करते तेल आपको सरसों या नारियल का तेल बिल्कुल भी यूज नहीं करना है जो हम सब्जी वगर बनाने के लिए नॉर्मल तेल यूज करत वेनिला फ्लेवर के लिए मैंने 8-10 बूंदे वेनिला एसेंच डाला है अगर आपके पास नहीं है तो आप लाची पाउडर से भी चला सकते हैं कोई जरूरी नहीं है इसके अंदर मैंने जो खाने वाला इस्टील का चमच से उससे चोथा ही चमच मैंने मीठा सोडा डाला ह जिसे बेकिंग सोडा भी बोलते हैं अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो बेकिंग पाउडर भी डाल सकते हैं अगर आप बेकिंग पाउडर डाल रहे तो आपको इससे दो गुना डालना है यह दोनों चीजे भी नहीं है तो आप इसमें इनो डाल सकते हैं सारी च तवाई लेना है तांकि जो दोरा केक हम बनाते हैं वो इसके उपर बिल्कुल भी चिपके ना गैंस के आच मैंने मीडियुम रखी और जो तवा वो मीडियुम गरम होना चाहिए ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए नहीं तो डोरा के उपर डाल दी वो जल जाएगा अंदर से क जाना उसके अनुसार आप बेटर डाल सकते हैं मैंने मीडियुम साइज के डोरा केक बनाए तो मैंने थोड़ा सा ही इसके उपर बेटर डाला है अब मीडियुम आज पे आपको इसको अच्छे से पकने देना है इसके उपर बहुल सा जाएंगे और इसकी किनारी है वो हलकी हम हटा लेंगे चम्मस से तो आप देख सकते बिलकुल पर्फेक्ट दोरा केक हमारा बन के तयार हो गए वापस हम टीसू से थोड़ा सा तवा है वो चिकना कर लेंगे और इसके उपर बेटर डाल देंगे इसी तरह से मैं सारे डोरा केक बना के तयार कर लूँगी इसके उपर पर ज़रूर बना के ट्राइश करें बच्चों को तो बहुत जादा पसंद आ कर दालेंगे तो बच्चे सोग सरे रेंगे बना के लिए आप देख सकते को बहुत जादा पसंद एजन है दूस्टे अच्छ तー नविद्टूर बना के डालने होते ओ और दोास्तों को उपर रखेंगे और अच्छे से दबा के सेट कर देंगे इसी तरह से मैंने सारे डोरा केक हैं बना के तयार कर दिये आप इसको बिना क्रीम के भी बना सकते हैं या फिर जैम लगा सकते हैं सोस लगा सकते बच्चों को पसंद तो या आप चोकलेट क्रीम बना के लगा सकते हैं तो सारे डोरा केक बन के तयार हो चुके हैं और इतने soft और tasty है कि मैं क्या बताऊं आपको मैं cut करके भी दिखाऊंगी बिल्कुल soft बने हैं ये आप घर में जब एक बार बनाएंगे तो बच्चे daily demand करेंगे और अगर आप क्यों के आर्टेसे बनाते तो और ज़्यादे ये घेलदी भी बनते हैं और आराम से गेंग का आर्टेसे बना सकते हैं तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा फ्लीज मुझे कॉमेंट करके जरूर बताए वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और फेमली फ्रेंड में सेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर बताए